साप के साथ माज मस्ती करना इस शक्स को भारी पढ़ गया नशे में धुत इस आदमी को साप ने ऐसा काटा कि ये फिर कभी नहीं उट पाया यानि इस आदमी की मौत हो गई साप से खेलते हुए ये वीडियो काफी तीजी से सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है देखिए कैसे ये आदमी साप को मौह में डाल रहा है तो कभी गलों में लपेट रहा है गावालों के सामने ये हीरोगिरी दिखा रहा है लेकिन इसकी ये हेरोगिरी धरी की धरी रह गई इसे देखकर आज़ पास मौजूद लोग डर रहे हैं लेकिन ये तो अपनी ही मस्ती में है इसे इस साप से डर नहीं लग रहा इस दोरान ये आदमी आजपास मौजूद लोगों को साप से डराते हुए भी नज़र आया साथ ही गंदी गंदी गालियां दे रहा है कुल मिलाकर इस आदमी ने पूरे गाउं में जम कर बवाल काटा लेकिन नशे में होने के कारण इसे ये समझ में नहीं आया ये साफ जहरीला भी हो सकता है जिसकी वजह से उसकी जान भी जा सकती है ये मामला बिहार के सीवान जीले का है यहां मैरवा ठानक शेत्र के तितरा गाह में साप के साथ खेल रहे इस आदमी की मंगलवार को मात हो गई ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर काफी वारल हो रहा है मृतक की पहचान इदरजीत राम के रूप में हुई गटना के संबंध में जब लोगों से बाचीत की गई तो उन्होंने बताया कि इंदरजीत राम अपने घर में पहले से रखे गए ईद को हटा रहा था इस दोरान एक जहरीला साप निकला जिसको गले में लपेट कर कई घंडों तक गाओं में घुमता रहा साप को देखने के लिए लोगों की काफी भीर जमा हो गई साप के फन को बार बार अपने मुह में डाल रहा था इस दोरान साप ने उसके होट पर दस लिया जिसके बाद स्थानी लोग इसे इलाज के लिए सीवान सदर अस्पताल ले गए लेकिन डॉक्टर्स ने उसे मिद्गोशित कर दिया